सरीता की शादी एक अच्छे परिवार में हुई है उसका पती रोहन उसे बहुत प्यार करता है घर में उसकी सास, शान्ती और ननद मिनाक्षी भी है जो सरीता की किसी काम में दखल अंदाजी नहीं करती लेकिन फिर भी सरीता को ऐसा लगता है कि दुनिया की सबसे ज्यादा बिचारी बहु वही है और सबसे ज्यादा अत्याचार उसी पर हो रहा है माजी, ये लेजे आपकी चाए अरा बहूर, तुन्हें एतनी ज्यादा चीनी क्यों डाल दी चाए मैं? हाई हाई माजी, मैंने तो उतनी ही मीथी बनाई है जितनी मीठी आपको पसंद है मा जी आपको तो मेरे हाथ के चाहे अच्छी ही नहीं लगती जब देखो कुछ ने कुछ कमी निकाल ही देती हो अरे बहु तो एक बात के पीछे ही पड़ जाती है मैंने ऐसा कप कहा कि तू रोज चाहे खराब बनाती है सरीता अपने कमरे में चली जाती है और फोन उठा कर अपनी मा से बात करती है हलो मा, कैसी हो आप? क्या कर रही हो? मैं तो ठेक हूँ, पर तु बता तेरा मूड कैसा है? तेरे आओद से लग रहा है कि कुछ तो हुआ है तेरे से सुराल में अरे क्या बताऊं मा यहां तो हर समय मेरे साथ बहुत बुरा व्यावार होता है मैंने अपनी सास के लिए इतनी अच्छी चाय बनाई लेकिन मेरी सास चाय पीते ही मुझे चार बाते सुना दी बेटी तु इतनी छोटी छोटी बातों पर ध्यान ही क्यों देती हो तुम्हारी सास ने कुछ बोल भी दिया तो क्या हो गया वो बड़ी है ना तुझसे मा ने इतना समझाया लेकिन इस बात का सरीता पर कोई असर नहीं हुआ अपनी बिचारी बहु की छवी वो बदलना ही नहीं चाहती अगली सुपा सब नाश्टे की टेबल पर बैठकर नाश्टा कर रहे थे तबी सरीता ने अपने पती से कहा सुनिये जी मुझे ना आज बाजार से कुछ सामान लेकर आना है आज आप ऑफिस से आने की बाद मुझे लेकर चलना ना भाबी मुझे भी कुछ किताबे खरिगनी है आप दोनों जाई रहे और तो मेरी किताबी भी ले आना लो अभी तो बाद ही की है बाजार जाने की तो एक फर्माईश आ गए माजी आप भी बता दो कुछ और हाँ महले वालों से भी बोल दो अगर वो कुछ मंगवाना चाहती हो तो बिचारी मिनाक्षी अपना सा मू लेकर रह गई ये सब देखकर रोहन से चुप नहीं रह गया और वो गुसे में बुला सरीता क्या हो गया है तुम्हें मिनाक्षी ने तो सिर्फ किताबों के लिए बोला है तुम्हें मिनाक्षी से इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए माफी मांगो उससे अभी क्या? मैं माफी मांगो? दिन भर आपके घर की काम करूँ मैं आपकी और आपके घर वालों की बाते सुनू मैं और अब माफी भी मैं मांगो ऐसा कभी नहीं हो सकता ये बोलकर सरीता वहाँ से चली जाती है एक दिन उनकी पडोसन घर आती है आरे सरीता क्या कर रही है? और क्या करूँगी भाबी जी? बस घर का काम ही कर रही हूँ आप बताओ कैसे आना हुआ? अरे मैं तो तुम्हारा हालचाल पूछने आई थी लेकिन तुम तो बीजी लग रही हो कोई बात नहीं मैं बाद में आ जाओंगी और क्या करूँ भाबी जी? जब से शादी होकर आई हो ना बस काम ही कर रही हो और इस घर में ना कोई मेरी कदर नहीं करता पती है जो बस घर से आफिस आफिस से घर नानत को तो कॉलेज से फुरसत नहीं बची साथ तो उनका सारा समय मेरी गलतिया निकालने में लग जाता है अरे ये क्या कह रही हो सरीटा? तुम्हारी साथ तो पूरे महले में तुम्हारी तारिफ करती पिरती है कि तुम बहुत अच्छी हो पूरा घर तुम ही ने संभाल रखा है हाँ तो क्या हुआ इसमें गलत क्या कहती है सची तो कहती है मेरी मर्जी के बिना इस घर का पत्ता भी नहीं हिलता शाम को जब रोहन घर आया तो उसने सब से कहा कल हम सबको मौसे जी के घर जाना है उनकी बेटी की शादी है सब अपनी अपनी पैकिंग कर लो सुबह होते ही निकल जाएंगे और सरीता तुम कान खोल कर सुन लो वहाँ जाकर किसी की बुराई भलाई शुरू मत कर देना नहीं तो मुझ सब बुरा कोई नहीं होगा हाई हाई जी आप तो ऐसे कह रहे हो जैसे मैं सुबर शाम सब की बुराई करती फिरती हूँ आज तक कोई कहा नहीं सकता कि मैंने किसी के पीट वीचे किसी के बारे में कोई बुरी बात बोली हो तो आरे बास बहो बात को और ज्यादा आगे मत बढ़ा हमें सब पता है तो हमारे साथ क्या विवार करती है ये बात घर तक रखना शादी में किसी को कुछ मत बोलना नहीं तो सब कहेंगे कि शान्ती की बहु कितना बोलती है हाँ हाँ सब कुछ तो मैं ही बोलती हो न आप लोग तो हर समय फूलों की बारिश करते रहते हो मेरे उपर सारी गलती मेरी है जो मैं इस घर में आई सबका कितना ध्यान रखती हूँ लेकिन फिर भी मेरी तो आप लोगों की नजर में कोई कदर ही नहीं है अगली सुबर सब लोग मौसी जी की घर पर चले जाते हैं वहाँ पर शादी का माहूल होता है सब जगत चहल पहल होती है बहुत सारे महमान आए है सरीता को वहाँ बहुत अच्छा लग रहा है वो अपने मन में सोचती है यहां कितना अच्छा लग रहा है कितनी रानक है मैं यहां किसी से ज्यादा बात नहीं करूँगी अगर मेरे मुझे से कुछ ऐसा वैसा निकल गया तो रोहन जी तो मुझे से गुस्सा हो जाएंगी सरीता ये सब सोची रही थी कि वहां रोहन की कजन साक्षी आगे और सरीता से बोली आप सरीता भाबी हो ना जितना आपके बारे में सुना था आप तो उससे भी ज्यादा सुन्दर हो हाँ वो तो है मेरी सुन्दरता की तारीफ सब करते है मेरे माई के में तो सब यही बोलते है कि रोहन जी की किस्मत बहुत अच्छी है जिन्हें मैं मैं मिली लेकिन आप कौन है? मैंने आपको पहचाना नहीं मैं रोहन भीया की कजिन हो आपकी शादी पर नहीं आ पाई थी न इसलिए आप मुझसे मिली नहीं कभी शांती मौसी और मिनाक्षी आपकी बहुत तारीफ करते है क्या कहा तुमने मेरी तारीफ? कभी नहीं मेरे ससुराल वाले कभी मेरी तारीफ करी नहीं सकते मैं इतनी अच्छी हूँ मेहनती हूँ लेकिन उन्हें तो मेरी कदर ही नहीं सारा दिन घर का काम करती हूँ फिर भी मेरी सास दा मुझे सुनाती रहती है और पती भी मेरी सास की साइड लेते है ना कभी बाहर ली जाते हैं, ना कहीं घुमाने अगर घुमाने के लिए कभी बोल भी देना, तो उनकी बहन बीच में आ जाती है मैं कैसे रह रहे हूँ उस घर में ये मैं ही जानती हूँ सरीटा की ये बाते सुनकर साक्षी को बड़ी हरानी हुई अब वो हर किसी के सामने अपनी बढ़ाई और ससुराल वालों की बुराई करने लगी रोहन और शांती को सरीता पर बहुत गुस्सा आया लेकिन वो चुप रहे आगले दिन जब वो अपनी घर पर आये सरीता तुमने क्यों सबके सामने मेरे इज़त का तमाशा बनाया तुमसे बोला था ना कि चुप रहे ना अजी ऐसा भी क्या कह दिया मैंने जो इतना भड़क रहा हो तुम जहां जाती हो अपना रोना शुरू कर देती हो कभी किसी दूसरे की बात ही नहीं सुनती बस अपनी कहती रहती हो तुमने सबके सामने हमारा तमाशा बना कर रख दिया है ये भगवान मुझे अपने बास बुला ले जिस गर में मेरे कदर ही नहीं उस गर में मेरा क्या काम अरे क्या करूंगी मैं यहां रहकर जो भी आता है मुझे सुना कर चला जाता है मैं तो किसी से कुछ नहीं कहती सीधी साधी बहुब मिल गई है ना सबको तो जो जी में आए वो करो सरीता ने अपने आगे किसी को कुछ बोलने ही नहीं दिया और उस दिन भी उसने सबकी सामने खुद को बिचारी बना ही दिया अगले दिन मिनाक्षी कॉलेज के लिए लेट हो रही थी इसलिए वो हर काम जल्दी जल्दी कर रही थी अपना नाश्टा लेने किचन में गई और पतिले में रखे गरम दूद को गिलास में डालने लगी दूद का पतिला उसके हाथ से छूट गया और गरम गरम दूद उसके हाथ पर गिर गया मिनाक्षी के आवाज सुनकर सरीता दोड़ती हुई आई ये क्या क्या तुमने तुम्हें नाश्टा चाहिए था तुम मुझसे बोल देती मैं क्या मना करती थी अब पता नहीं कितने दिन की मुसिबत पाल ली तुमने सरीता मिनाक्षी को उसकी कमरे में ले गई और उसका बहुत खयाल रखा उसका इस तरह से खयाल रखना शानी है